हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे ब्रेड से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो कभी भी कुछ चटपटा या कुछ टेस्टी सा खाना हो तो आप इस नाश्ते को पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे और ये हमने चार ब्रेड लिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके छोटे छोटे पीस करके और ब्रेड को हम इसमें डाल देंगे मिक्सी के जार में। तो ऐसे ही छोटे छोटे पीस बना के तो कभी भी कुछ बच्चों के लिए भी कुछ टेस्टी सा बनाना हो तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है ये नाश्ता। तो ये हमने चारों ब्रेड को तोड़ के डाल दिया, इसे ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल बारीक। तो ये आप देखिए हमने अच्छे से इसे ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो एकदम बारीक हो गया है। तो इसे क्या करेंगे, साइड में रख देंगे और आगे की तैयारी करेंगे। तो दो उबले हुए आलू हमने लिए हैं, तो उबाल के हमने इसके छिलक उतार दिए थे। उसके बाद क्या करेंगे, ये ग्रेटर ले लेंगे बारीक जाली वाला और इसे ग्रेट कर लेंगे। तो बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, तो इसलिए हम ग्रेट कर रहे हैं। तो ये आप देखिए बिल्कुल ऐसे ही बारीक हमें चाहिए। तो ये दोनों आलूओं को हमने ग्रेट कर लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तो ज़्यादा मसाले ज़्यादा मसाले भी हम आज डाल नहीं रहे हैं, तो जो भी मसाले आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम लहसुन को चार पांच फली लहसुन की ग्रेट करके और इसमें डाल देंगे। उसके बाद नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा हम ये साबुत जीरा डाल रहे हैं। थोड़ा सा हम ये गरम मसाला डाल रहे हैं, तो बिल्कुल हल्का सा ही डाल रहे हैं। थोड़ा सा चाट मसाला डाल लेंगे और उसके बाद थोड़ा ज़्यादा सा हम धनिया की पत्तियाँ डाल रही हैं। तो बहुत ही टे बहुत ही बढ़िया लगता है अगर नाश्ते में धनिया की पत्तियाँ थोड़ा ज़्यादा हों। और उसके बाद जो हमने ग्राइंड किया था चार ब्रेड को, तो वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके मसलते हुए, ताकि आलू और जो ब्रेड भी है और मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। और इसको एक बढ़िया सा डो बनाएंगे हम। तो ऐसे ही मसल के अच्छे से मिक्स करते हुए और इसको डो बना लेंगे। तो ये आप देखिए, अगर हाथों पे चिपक रहा हो तो हल्का सा तेल लगा लीजिएगा। तो ये आप देखिए हल्का सा इसमें अभी थोड़ा गीला है ये, तो इसमें क्या करेंगे हम, थोड़ा सा चावल का आटा हम डाल रहे हैं, तो दो चम्मच डाल रहे हैं।
तो ये दो चम्मच हमने चावल का आटा डाला है। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करके, और क्या होगा कि चावल का आटा डालने से ये बढ़िया सा करारा सा बनेगा और इसमें बाइंडिंग भी अच्छी आ जाएगी। जब हम इसे तेल में डालेंगे तो ये टूटेगा भी नहीं, बिखरेगा नहीं। तो इसको ऐसे ही मसलते हुए और बढ़िया सा डो हमने बना के तैयार कर दिया है। उसके बाद क्या करेंगे कि एक चकला ले रहे हैं हम। तो आपके पास जो भी हो, चकला हो या प्लेटर हो या फिर थाली थाली पे आप बना सकते हैं। और इसको अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे, ऐसे करके तेल लगा लेंगे पूरे पे अच्छे से। और उसके बाद ये जो हमने डो बनाया था उसको इसमें रख के और हाथों से ऐसे करके और इसको बढ़िया सा सेट कर लेते हैं। तो ये आप देखिए, ये हमने ऐसे करके सेट कर दिया है। उसके बाद चाकू ले लेंगे और इसको ऐसे पीस काट लेंगे। तो ऐसे करके और दो बार हम ऐसे में काट रहे हैं इसको। तो आप किसी भी डिज़ाइन में बनाना चाहें तो कैसे भी कट कर सकते हैं इसको, ज़रूरी नहीं है कि आपने ऐसे ही कट करना है। तो जो भी आपको पसंद हो वैसे आप कट कर सकते हैं इसको। तो ये आप देखिए, तो एकदम आसान है, कोई भी इसमें मुश्किल नहीं है। तो ऐसे करके और एक एक करके हम चाकू से ऐसे उठा लेंगे इसको। तो ये आप देखिए बढ़िया से पीस निकल के आ रहे हैं। तो इसको थोड़ा किनारों से सेट कर लेंगे और ऐसे ही निकाल लेते हैं। तो ये आप देखिए पूरे हमने निकाल दिए हैं प्लेट में। उसके बाद हम ये थोड़ा सा चावल का आटा ले रहे हैं। तो ऐसे करके और इसे अच्छे से ऐसे कोटिंग कर लेंगे थोड़ा साइड साइड से भी, और इसे बिल्कुल अच्छे से ऐसे झाड़ लेंगे ताकि इसमें कुछ मतलब ज़्यादा चावल आटा ना चिपका रहे। तो ऐसे करके और ये पूरे ही तैयार हमने कर दिए हैं। उसके बाद गैस की तरफ चलते हैं। तो इधर हमने दो बड़े चम्मच तेल गरम करने रख दिया था। तो एक एक करके जितने भी आएंगे उतने हम इसमें डाल लेते हैं और गैस को मीडियम पे ही रखेंगे, ज़्यादा हाई भी नहीं करेंगे और ज़्यादा लो भी नहीं करेंगे। तो ये एक एक पीस करके तो ये इतने ही इसमें आ रहे हैं। तो थोड़ी देर तक हम बिल्कुल भी इसे छेड़ेंगे नहीं। उसके बाद थोड़ा गर्म तेल हम इसके ऊपर डाल लेंगे ताकि ये ऊपर से भी सीख जाए थोड़ा थोड़ा करके। और मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको बनाएंगे, ज़्यादा कम नहीं करेंगे, नहीं तो ये ऑयली हो जाएंगे। तो ऐसे करके और फिर पलट लेते हैं। ये आप देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ रहा है। तो ऐसे ही सबको पलट लेते हैं।
तो कितने टेस्टी लग रहे हैं देखने में। तो खाने में तो बहुत ही टेस्टी होते हैं तो इसलिए आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये आप देखिए, हमने एक दो बार इन्हें उलट पलट कर दिया था तो कितने बढ़िया लग रहे हैं देखने में। बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं। तो ऐसे करके आप ज़रूर एक बार बनाइएगा। फिर से हम थोड़ा सा और बनने देते हैं, उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो एकदम करारा सा नाश्ता बन के बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे निकाल लेते हैं, थोड़ा सा साइड में रोक लेंगे और उसके बाद सारे ही नाश्ते को निकाल लेते हैं। जो भी हमारे पास रखा हुआ है उसको भी हम सेम ऐसे ही बना लेंगे। तो ये आप देखिए पूरा ही नाश्ता बन के एकदम तैयार हो गया है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट में हमें ज़रूर बताना कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं तो वो ज़रूर बताइएगा। ये आप देखिए कितना सॉफ्ट सा है, बढ़िया सा आलू और ब्रेड का ये टेस्टी नाश्ता। Thank you.